अच्छी और सची खबरों में आज हम सब से पहले बात करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद मोदी के अमेरिका दोरे की जिसका आज सबसे एहम दिन है वाइट हाउस पहुँचने पर राश्रबती जो बाइडन और परस लेडी जिल बाइडन ने प्रधानमंत्री नरेंद मोदी का स्वागत किया इसके बात प्रधानमंत्री के सम्मान में उनको गाड़ा पॉनर दिया गया इस कारिक्रम में शामल होने के लिए बड़ी संख्या में अमेरिका में रह रहे भारतिये वहाँ पहुँचे बड़ी बात यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद मोदी के राजी के दोरे के तीसरे दिन दोनों देशों के बीच कुछ हैम समझोते हुए है जिन में एक समझोता फाइटर जेट के इंजन को लेकर है अमेरिकी कमपनी GE Aerospace और भारत की हिंदुस्तान Aeronautics Limited के बीच करार हुआ है अब GE Aerospace और HL मिलकर भारतिये वायुसेना के लिए फाइटर जेट इंजन बनाएंगे इस दील पर जुई के अध्यक्ष और CEO H.L.R.N.S. जूनियर ने कहा है कि ये भारत और HL के साथ लंबी साजोधारी से संभव हुआ है ये करार भारतिये वायुसेना के हलके लड़ाकु जेट MK2 प्रोग्राम का हिस्सा है जिसके तहट भारतिय वायुसेना के LCA MK2 के लिए F414 जेट इंजन अब भारत में ही बनेंगे और इस एहम डील से दोनों देशों के बीच रक्षा सहयोग को भी बढ़ावा मिलेगा तो हैं समझाता आज के दिन इसके अलावा बहुत सारी एहम डिफेंस दील्स और एहम समझाते होने जिस पर लगतार नजर है परलाल आज प्रद् כणि नेयरेंद मोदी जिस वक्त पहुंछ हे बाई था उस तो भवस्वागत गाड़ ओफोनर प्रद्धान मुत्री को दिया गया और ये तस्वीरे वहीं से हम आपको दिखा रहे हैं प्रदान मुद्री ने रिंद मोदी जब वहां पर पहुंचे, उन्होंने का कि क्षेत्रिय वैश्विक मुद्धो पर विस्तार से यहां पर बात होगी, उमीद है कि हमारी बाचीत पॉजिटिव रहे, सकारात्मक रहे, इस पर खास्ता और प्रदान मुद्री ने जोर दिया, आज अमेरिकी कॉंग्रेस को संबोधिर प्रदान मुद्री ने किया है, भी करेंगे, और दोनों देशों के बीच नए सम्मंदू का भी आखास कहां पर होगा, क्षेत्रिय वैश्विक मुद्धो पर विस्तार से बाचीत होगी, पर तस्वीरे वाइट हाउस की, जिस वक्त अमेरिकी राश्पती जो बाइडन और उनकी पत्नी दोनों ने स्वागत किया, गार्द अफॉनर थी दिया गया, और बड़ी बाद जो आप इन तस्वीरों में, तीन तस्वीर में, वाइट हाउस में जब प्रदान मुद्री नरिन मोदी पहुंचे, गार्द अफॉनर की तस्वीरे और अलग-अलग मंत्रियों से प्रदान मुद्री नरिन मोदी ने मुलाकात भी की, जिसमें उपराश्पती कमला हरस भी मौचू की, सबसे पहले उन से मुलाकात की और उसके बाद जो बाइडन अपनी क्यावनिर के दूसरे अलग-अलग मंत्रियों से प्रदान म प्रदानमिच्र ने कही है कहा कि God Bless America ये बात भी इस बात कर सिखर भी क्या है ये सीधी तस्वीर हम हां से दिखा रहे हैं और बहुत अहम पूरी दुनिया को एक बड़ा संदेश देने के लिए तस्वीर बहुत अहम हो जाती है क्योंकि जहां एक तरफ रिष्टे और ज़्यादा प्रगाड हो रहे हैं, वहीं ये संदेश विजाता है कि किस तरीके से दोनों देशों के बीच साजुरारिया भी अब आगे बढ़ती जा रही हैं। ने वहीं धार में और उस बात का ज़िक दोनों ही प्रदानमें श्री नरणरय मोदी ने भी किया और राश्वदीं जुबाहिजर ने भी इस बात का ज़िऊ किया। प्धानुट्र नर्दमूदी ने कहा जैहिन गौद्लेस अमर्का नमस्तर से शुरुवात हुई स्ने भरे नेम इंतरन गर्म जोशी भरे स्वागत के लिए प्धानुट्र ने आभार भी जताया है दोनों नेताओं की यहाँ पर कर्म जोशी के साथ मुलाकात कहा कि उम्मीद यही है कि हमारी बाचीत सकारात्मक हो और यह मुलाकात यह दौरा सफल रहे मंतरियों से मुलाकात करवाते हैं जो बाइडन प्रधानुट्री नर्दमूदी वहाँ पर मौजूद है गार्ड अफ ओनर दिया गया वाल्ट हाउस पहुँचने पर तमाम एहमुद्धे हैं क्षेत्र वेश्विक जिनको लेकर चर्चा होनी है और प्रधानुट्री नर्दमूदी नर्दमूदी ने उमीजटाई कि यह बाचीत सकारात्मक हो गी लेकिन राशपती जो बाइडन ने क्या कहा वो आपको सुन्वाते हैं पुल्धे हैं We spent a lot of time together going back to when I was vice-president and you had just become prime minister and since and since I become president we have continued a relationship built on mutual trust candor and respect the challenges and opportunities facing the world in this century require that India and the United States work and lead together And we are नेतित्व करें और हम कर रहे हैं Friends आज बाइट आउस में सुषांदार स्वागंत समारब के एक प्रकार से भारत के 140 करोड देश वासियों का सनमान है 140 करोड देश वासियों का गवरो है यह समान अमेरिका में रहने वाले 4 मिलियन से अधिक भारतीय मुल्के लोगों का भी समान है इस समान के लिए बरास्पति बाइडन और डॉक्टर जील बाइडन का उनके प्रती रिदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ दोनों ही नेताओं ने इस मच्च से जो बात कही वो सर्फ फर सर्फ इस और इशारा करती है कि ये स्टेट विजट सकारात्मक रहे पॉजिटिव नतीजे आएं जो बात ने स्वागत किया प्रधान उन्चरी ने दिल से आभार जाता है इस बात पर खास तोर पर प्रधान उन्चरी ने जोर दिया कि ये स्वागत सिर्फ उनका नहीं बलकि 140 करोड भारतियों का है जो यहां पर हूरा है भारत और अमेरिका की दोस्ती आज पूरी दुनिया देख रही है 140 करोड भारतियों का ये सम्मान है अमेरिका में रह रहे है भारतियों के लिए ये सम्मान जनक बात है इस बात का जिक्र भी प्रधान मुंत्री ने किया दोनों देशों के हलाकि ये तस्वीर है जो हम आपको दिखा रहे है दोनों देशों की दोस्ती की ये तस्वीर है जो इस वक्त पूरी दुनिया देख रही है और प्रधान मुंत्री जैहन गौड ब्लेस अमेरिका की बात भी कही कहा कि ऐसा क्षण है जो बेहत यादगार है प्रधान मुंत्री मोदी से मेरे रिष्टे अच्छे रहे हैं इस बात का जिक्र जो बाइडन ने भी किया उन्होंन करते हुए साथ काम करने का जिक्र किया सकरात्मक नतीजे इस मुलाकात के इस बात्चीत के इस दौरे के निकलेंगे इस पर भी उमीद जताई प्रधान मुंत्री ने भी और जो बाइडन ने भी दोनों देशों के दवश नहीं उचाईएं को छूते रहे हैं इस बात का जि और इस से पहले दौरे के दूशरे दिन राशवती बाइडन ने फ्रधान मुंत्री नरेंद मोदी के सम्मान में वाइट हाउस में फ्रावेट डिनर होस किया और उन्होंने मोदी को एंटीक कैमरा गिफ्ट किया है वही प्रावेट डिनर में पहुंचे प्रधान मुंत्री नरेंद मोदी ने भी बाइडन फैमली को कुछ खास गिफ्ट दिये क्या है ये गिफ्ट और ये तूफे देश के किन किन राज्यों में बने हैं इसके बारे में हम आपको तफ़्ीर से बताएंगे लेकिन पहले ये रुपोर्ट देखिए प्रधान मंत्री मोदी के अमेरिका दौरे की ये तस्वीरें विश्व पटल पर भारत की बढ़ती ताकत का सबसे बड़ा प्रमान हैं ये तस्वीरें भारत और अमेरिका के मजबूत होते संबंदू की भी गवा हैं देश कोई भी हो मंच कोई भी प्यम मोदी और राश्वपती वाइडन अपनी दोस्ती को और मजबूत करने का मौका नहीं छोड़ते वाइट हाउस से आई ये तस्वीरें इसका सबसे ताज़ा प्रमान हैं राज़के दोरे पर अमेरिका पहुँचे प्रधानमंत्री मोदी के सम्मान में बाइडन फैमिली ने वाइट हाउस में प्राइवेट डिनर होस्ट किया खुदराष्ट पती जो बाइडन और अमेरिका की फर्स लेडी जिल बाइडन पीएम मोदी का वेलकम करने गेट पर आए जहां दोनों नेताओं के बीच थोड़ा हंसी मजाग देशने को भी मिला दुनिया के सबसे पुराने लोक तंतर और दुनिया के सबसे बड़े लोक तंतर के निताओं के बीच ये मुलाकात कई माईनों में खास है पुद अमेरिका की फर्स लेडी जिल बाइडन ने भी अपने बयान में इस बात का दिक्र किया वाइड हांस में प्राइवेट डिनर के लिए पहुंची मोडी और बाइडन के बीच इस बुलाकात में कोई आरिकारिक बातचीत तो नहीं हुई लेकिन इस बुलाकात को खास बनाने में दोनों ही निताओं ने कोई कोर कसर भी नहीं छोडी प्येम मोडी ने जहां भारत की कला और संस्कृति को समेटे हुए कुछ तोफे बाइडन फैमली को दिये तो वहीं अमेरिकी राश्रुपती जो बाइडन ने भी डिनर के दोरान प्येम मोडी को 20 वी सदी के एक बुग गैले विंटेज अमेरिकी कैमरा, अमेरिकी वाइल लाइफ फोटोग्रफी से जुड़ी एक किताब और रॉबर्ट फ्रोस्ट की संग्रहित कविताओं के पहले संसकरण की कॉपी गिप्ट की इस प्राइविट डिनर के बाद प्येम मोडी नाशनल साइन्स फाउंडेशन की ओर से आयोजित स्केलिंग फॉर फ्यूचर इवेंट में गए जहां उनकी वेजबानी प्रथम महिला जिल बाइदन ने की इस कारिक्रम में प्रधान मंतरी ने शिक्षा और अनसंधान के क्षितर में भारत अमेरिका से योग को कति देने के लिए पांच सूत्रे बस्ताव के इश किये जहां एक और अमेरिका के पास उच्च कोटी के शिक्षण समस्तान है Advanced Technologies है वही भारत के पास बिश्च की सबसे बड़ी युवा फैक्टरी है और इसलिए मुझे विश्वास है कि भारत और अमेरिका की साज़दारी Sustainable और Inclusive Global Growth का इंजन साबित होगी इस साज़दा प्रयास में जरूरी है कि Government, Industry, Academia, Teachers और Students सभी को सामिल किया जाए PM मोधी की कूटनीती का ही नतीज़ा है कि आज दुनिया के जारतर देश हिंदुस्तान के साथ आना चाहते है और अपने संबंधों को मजबूत करना चाहते है बीते कुछ सालों में अमेरिका भी इसी बात पर ज्यादा जोर दे रहा है अमेरिका से गीता मोहन के साथ Bureau Report Good News Today वाशंग्टन में मौजूद अमेरिकी राश्वती के आधिकार एक निवास वाइट हाउस में अमेरिकी समय के मुताबिक वद्वारात 9 बज़े प्रावित जनका आयोजन किया गया उसे प्रधान मुत्र नारहिन नमोदी के लिए अमरिकी राश्वती जो बाइटन और फर्स लेडी जिल बाइटन ने दिया था जोसमें शरीक होने के लिए पहुंचे प्रधान मुत्र नारहिन नमोदी अपने साथ दोनों के लिए कुछ खास तोफ़े लेकर गए थे इनमें अमरिकी राश्वती जो बाइटन को दी गई दे टेन प्रिंस्पल उपनिशत के पहले संसकरण के कॉपी साथ ही मैसूर के चंदन से बनाए खास बॉक्स के अलाबा उनकी पत्नी जिल बाइटन को 7.5 कैरेट का इको फ्रेंडी ग्रीन डामन गिफ्ट किया गया इन सभी उफारों में सबसे ज़्यादा चर्चा सालिवुड से बने बॉक्स की है करनाटा के मैसूर से आई चंदन की लकडी से जैपुर के कारिगरों ने नकाशी कर इस बॉक्स को बनाया है जिसमें प्रदान मिश्रिना रेंड मोदी ने ये तोफा वहाँ पर दिया चंदन की इस लकडी के इस बॉक्स में रखी चंदन की डिब्यों में भारत के दस राज्यों की जलक भी दिखती है जो बाइडन को तोफे के तौर पर दिये गए दस दान में से एक है पहला स्थान भॉधान का है इसके प्रतीक के तौर पर चंदन की डिब्बी में चंदी से मढःा नारियल है और इसे पर शुमंगाल की कारिगरों ने बना आ है दूसरा स्थान भॉधान का है जिसमें जमीन का हिस्सा भेज किया जाता है इसके प्रतीक के तौर पर चंदन का टुकडा शामिल है जो करनाटे के मैसूर सुटालू करता है तीसरे स्थान पर तिल दान आता है इसलिए चान्दी की डिब्बी में सफेद तिल रखे गए है जिसकी पैदाबार तमिलाडू में होती है चाथे स्थान पर फिरन्ने दान यानि की सोने का दान होता है चान्दी की डिब्बी में घी रखा गया है जो बाइडन के लिए पंज़ाब से मंगवा गया था चाटा स्थान पस्थान का है और इसके लिए जारखंड में हाथ से बुना जाने वाला टसर रेशम का कपड़ा है चान्दी की डिब्बी में रखा गया है साथमा स्थान है धानने यानि की अनाज के दान का और इसलिए चांदी के छोटे से बॉक्स में लंबे दाने वाले चावल रखे गए हैं जो उत्रा खंड के हैं आठमे स्थान पर गुड का दान आता है और यहीं बचय की जो बाइडन के लिए गुड का एक टुकडा रखा गया है जिससे गन्ये के उत्पादन के लिए मशूर महराश्र में मंगवा गया है नौवेस्थान पर रॉप्यादान यानि की चांदी का दान किया जाता है और इस परमपरा के तहट चंदन की बॉक्स में 99 दश्वोग 5% शुद चांदी का सिक्छा रखा गया है जिसे राजिस्थान की कारेगरों ने तयार किया है आकरिस्थान नमक के दान का है और इसके लिए बॉक्स में गुजरात में बना हुआ नमक रखा गया है तो तोफू के तौर पर इसलिए भी याद किया चाहता है कि 80 साल की अवस्था में व्यक्ति को मानसिक, शाररिक और आध्यात्मिक शक्ति मिल सके गही सामाने तोर पे जैसे आप देखते हैं कि गही खाने से आदमी को सारीरिक शक्ति मिलती है गुल का दान करने से व्यक्ति को तेज और उसके सरीर में उर्जा उसका संचार बढ़ता है तो गुल का दान इसलिए जातातर करके किया जाता है अनाज देखे संपूर्ण जो है शंपूर्ण चीजों को प्राप्त करने के लिए होता है एक मनुष्य का सरीर जो है अनाज की सक्ती से ही चरता है अर्थात उर्जा से चलता है तो उसे उर्जा का स्रोत माना जाता है इसलिए जो है अनाज का दान किया जाता है और अपने सनातन धर्म में तो इसे माता अन्पूर्णा के रूप से देखा जाता है देखे श्वर्ण जो है वो हिरण गरभा है अर्थात उसकी तुलना सूर्य से की गई है उससे सोने के दान करने से व्यक्ति का तेज, यश, कीर्थी, सौभाग ये सभी चीजों की प्राप्ति होती है और वो हिरण गरभा इसके समान जो है वो प्रदर्सित होता है अमरिका के दोरे पर चल रहे प्रदान मुश्री नरिन वोदी ने सिर्फ जो बाइडन को ही गिफ नहीं दिये बलकि उन्होंने बाइडन की पतनी और अमेरिका की फर्स लेडी जिल बाइडन को ग्रीन डामन के तौर पर एक नायाब तोफ़ा दिया है जो 7.5 केरट का है हलाकि किसी हीरे खदान की जगए ये ग्रीन डामन सूरत की एक कमपनी ने अपने लाब में तयार करवा है जल बाइडन को दिये गए हीरे को केमिकल और एडवांस टेकलोजी की मदद से बनाया गया है ब्रीन लैब नाम की कमपनी में तयार हुआ ये ग्रीन डामन प्रती केरट केबल शूने दिसलुक शूने दो आट ग्राम काबन उचसरज़त करता है यानी सोलर और ग्रीन एनरजी की मदद से अस्तव में आने वाला ये हीरा परेवरन के लिए भी अच्छा है इस हीरे की सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसमें ख़दानों से निकले गए हीरे की तरह हैं सभी गुण है ग्रीन डामन को सुरक्षत रखने के लिए प्रधानमची नेरिन बोदी ने जिल बाइटन को एक खास तरहे का डामन बॉक्स भी गिफ्ट किया है जिसे पेपर मेशी या कारे कलमदानी के नाम से जाना जाता है हीरे को रखने वाले इस बाक्स को कश्मीर के कुशल कारी गरों ने डिजाइन किया है ग्रीन डामन और ख़दान से निकलने वाले हीरे में कोई फर्क नहीं दिखता है हलाकि महरा हीरा प्राक्रितिक रूप में बने हीरों से महंगा होता है यानि प्रधानुत्री नरे निमोदी ने अमेरिका की फर्स लेडी को जो ग्रीन डामेंड दिया है वो काफी बेश्किंती है खबरे सची होनी चाहिए अच्छे खुद बखुद लगती है लब्जूस रहा साइनिग है आप सुनते रहिए और एसे और आप सुनते रहिए गुद्ण.